हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर railway NTPC and group D परीक्षा को लेकर इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पर आया है और एक यहाँ पर रेलवे भर्ती भर्ती बोर्ड के द्वारा यहाँ पर एक नोटिस जारी किया गया है ऑफिशियली, वो नोटिस भी दिखाने वाला हूँ। दोनों अपडेट हम देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आगे की अपडेट के लिए ताकि सबसे पहले आपको अपडेट मिल सके। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें रेलवे ग्रुप डी और एनटीपीसी भर्ती की, तो यहाँ पर ये अपडेट आया है न्यूज़पेपर में। अभ्यर्थियों को मिली सकती है खुशखबरी, रेलवे भर्ती पर कमेटी ने मंत्रालय को रिपोर्ट सौंप दी है। फाइटर न्यूज़ श्रीगंगानगर के पेपर में छपी खबर के अनुसार रेल मंत्रालय की ओर से बनाई गई पाँच सदस्यीय उच्च स्तरीय कमेटी ने आरआरबी एनटीपीसी स्नातक स्तरीय रिजल्ट व ग्रुप डी परीक्षा को लेकर अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। उम्मीद की जा रही है कमेटी अभ्यर्थियों के पक्ष में फैसला लेगी, इसका निर्णय जल्द लिया जाएगा। इसके बाद आगे की परीक्षाएं होंगी। इधर रेलवे एनटीपीसी स्नातक स्तरीय रिजल्ट में सुधार बढ़ाने और रेलवे ग्रुप डी परीक्षा एक बार किए जाने की मांग को लेकर देशव्यापी आंदोलन हुआ था। इस आंदोलन में पकड़े गए अभ्यर्थियों का अभी तक बेल नहीं हुआ है। वहीं शिक्षकों पर दर्ज हुए प्राथमिकी भी समाप्त नहीं हुई है। हालांकि इसे वापस करने की बात कही गई थी। छात्रों के आंदोलन के बाद रेल मंत्रालय ने 26 जनवरी को पाँच सदस्यीय उच्च स्तरीय कमेटी बनाई थी। इस कमेटी ने देश भर में सभी आरआरबी में जाकर अभ्यर्थियों से बातचीत की थी, इनकी समस्याएं को सुना था। रेलवे की ओर से अभ्यर्थियों से ऑफलाइन और ऑनलाइन आवेदन मांगे गए थे। ये आवेदन 16 फरवरी तक लिया गया था। रेलवे को करीब तीन लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। अभ्यर्थियों से प्राप्त आवेदनों के बाद कमेटी को सही तथ्यों के आधार पर रिपोर्ट बनाकर 4 मार्च तक रिपोर्ट जमा कराना था। वहीं इस कमेटी में शामिल आरआरबी के कार्यपालक निदेशक स्थापना एवं सचिव, यहाँ पर ये है बात बेसिकली कि आपकी जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर मंत्रालय को सौंप दी गई है। अब जल्दी आपको इसके ऊपर फैसला देखने को मिलेगा। अब दूसरी जो अपडेट है वो मैं आपको बता देता हूँ।
तो बच्चों पढ़ाई में आ रहे हैं Doubts सोल्व नहीं हो पा रहे, घबराए नहीं, इसका सॉल्यूशन है Doubtnut App. जिस भी सवाल में आपको डाउट हो उसकी फोटो खींचो, क्रॉप करो और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका Video solution मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री। यानी अब आप अपने अनलिमिटेड सवाल पूछिए कहीं भी कभी भी। सवाल चाहे आपका क्लास छः से बारहवीं हो, IIT-JEE NEET का हो या फिर किसी state board CBSE UP Bihar Rajasthan का हो, चाहे किसी भी सब्जेक्ट का हो, physics chemistry maths biology science, आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ Doubtnut App पर। साथ ही ही Doubtnut App पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं IIT-JEE NEET के बच्चों की ऑनलाइन क्लासेज, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों के बच्चे लेकर आ रहे हैं रैंक वन। तो आज ही Doubtnut App इंस्टॉल करें और अपने सभी Doubts भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
तो दूसरा दोस्तों यहाँ पर नोटिस जारी किया गया है R R B Bhopal dot G O V dot in, यानी कि सभी आरआरबी की वेबसाइट पे जल्द ही जारी हो जाएगा। तो यहाँ पर नोटिस जारी किया गया है कल की डेट में, 4 मार्च की डेट में देख सकते हो यहाँ पर refund of fees valid objection to questions of C B T one and C B T two. तो जैसे हम इसे ओपन करेंगे तब हमें पता लगेगा कि कौन सी वैकेंसी का यहाँ पर ये नोटिस है। इसमें बताया गया है सी बी टी वन और सी बी टी टू के अंदर जो वैलिड क्वेश्चन पेपर पे जो यहाँ पर आपके ऑब्जेक्शन लगाए गए थे उनका फीस रिफंड की बात यहाँ पर बोली गई है। सी ई एन जीरो वन दो हज़ार अट्ठारह की बात इसमें दोस्तों की जा रही है, जो आपकी मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड कैटेगरी की जो वैकेंसी थी उसकी यहाँ पर तो इसमें जो आपकी बताई गई है वो यहाँ पर सी बी टी वन और सी बी टी टू में जो यहाँ पर लिए गए थे आपके ग्यारह सात दो हज़ार उन्नीस से लेकर चौदह सात दो हज़ार उन्नीस सी बी टी वन और आपका छब्बीस नौ दो हज़ार उन्नीस से उनतीस नौ दो हज़ार उन्नीस सी बी टी सेकेंड, इन दोनों में यहाँ पर ऑब्जेक्शन लिए गए थे दोनों में। और जो ऑब्जेक्शन पचास रुपये फीस लगी थी तो वो जो क्वेश्चन सही है वो यहाँ पर छात्र क्लेम कर सकते हैं और लिंक आपका रिफंड के लिए इसमें दिया गया है, इस पर जाके क्लेम करना, जिसमें आपको नाम, registration number, roll number, bank account number, IFSC code, bank name और आपका जो अकाउंट होल्डर का जिसमें भी जिसके अकाउंट में आपको लेना है उसका नाम और लास्ट डेट यहाँ पर दी गई है इक्कीस मार्च तक आपको ये काम कर देना है, तभी आपका जो पेमेंट था वो यहाँ पर रिफंड हो पाएगा। तो जिन्होंने भी यहाँ पर ऑब्जेक्शन लगाया होगा वो ज़रूर इसमें यहाँ पर पार्टिसिपेट कर लें। बाकी आगे के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें दोस्तों के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।